नमस्कार दोस्तों, आज हम एक ऐसे बैंक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं जिसने पाँच करोड़ लोगों को गरीबी से बाहर निकाला है। एक ऐसा बैंक जिसकी 95 परसेंट ओनरशिप गरीबों के पास है। एक ऐसा बैंक जिसने अपने 97 परसेंट लोन्स सिर्फ गरीब महिलाओं को दिए हैं। एक ऐसा बैंक जो बिना गारंटी के लोन्स देता है। एक ऐसा बैंक जो सिर्फ गरीबों को लोन देता है। जी हाँ, ऐसा बैंक एग्जिस्ट करता है और इस बैंक का नाम है Grameen Bank. तो चलिए जानते हैं इसकी कहानी। जिन्हें आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वो हैं प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस। यही हैं Grameen Bank के फाउंडर। चलिए जानते हैं इनकी कहानी। ये अपनी पीएचडी करने के लिए अमेरिका गए। वहाँ उन्होंने एक दो साल कॉलेजेस में पढ़ाया और जब 1972 में बांग्लादेश आज़ाद हो गया तो वो बांग्लादेश आ गए अपनी देश की कुछ सेवा करने के लिए। वहाँ आकर उन्होंने देखा कि बांग्लादेश बहुत ही ज़्यादा पिछड़ चुका था और एक बहुत ही गरीब देश था। और 1974 में जब एक बहुत ही ख़तरनाक फ्लड आई तो बांग्लादेश में हालात और ज़्यादा बिगड़ गए। लाखों लोगों को डिस्प्लेस होना पड़ा और हज़ारों लोगों ने अपनी जान गंवा दी। यह देखकर मोहम्मद यूनुस में लोगों को हेल्प करने की अर्ज और ज़्यादा बढ़ गई और उन्होंने आसपास देखा कि लोगों को लोन लेने में सबसे बड़ी दिक्कत आ रही है। गरीब लोगों के पास कोई कोलेटरल नहीं होता, यानी कोई गारंटी नहीं होती, कुछ गिरवी रखने के लिए नहीं होता। तो जो कमर्शियल बैंक्स होते हैं वो उन्हें लोन नहीं देते। उनके पास लोन के इनफॉर्मल सोर्सेज बचते हैं, जैसे कि वहाँ के ज़मींदार या साहूकार। लेकिन वो लोग इन लोगों को बहुत ही ज़्यादा एक्सप्लॉइट करते थे और मैनिपुलेटिव टर्म्स पे लोन लेकर हमेशा के लिए उन्हें डेट ट्रैप में फंसा देते थे। ये देखकर मोहम्मद यूनुस ने इसका सल्यूशन निकालने की सोचा। तो उन्होंने एक बहुत ही छोटे अमाउंट से शुरू किया जो था ट्वेंटी सेवन डॉलर्स। अगर आप ट्वेंटी सेवन डॉलर्स को इंडियन रुपी में आज की तारीख में कन्वर्ट करेंगे तो वो अराउंड होगा तीन हज़ार रुपये। जी हाँ, उन्होंने तीन हज़ार रुपये फोर्टी टू लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करे और इसी सिस्टम को हम बोलते हैं माइक्रो फाइनेंसिंग। इसके अंदर बहुत छोटा अमाउंट लोगों को दिया जाता है उनके बिजनेसेस करने के लिए। उस टाइम बांग्लादेश में गरीबी इतनी थी कि ये अमाउंट भी बहुत ज़्यादा था और इससे उन्होंने लोगों को लोन दिया, उन लोगों ने अपने बिजनेसेस शुरू किए और उन्होंने मोहम्मद यूनुस को पैसे वापस किए। इस सिस्टम की सक्सेस देखकर वो चौंक गए और उन्होंने इसको और बड़ा करने की सोचा। उन्होंने अपने विलेज में इसको अच्छे लेवल पे प्रैक्टिस किया। उसके बाद वो कई सारे बैंक्स के पास गए अपना ये मॉडल लेके कि आप इस तरीके से गरीबों को लोन दीजिए और वो आपको पैसे वापस भी कर देंगे और आप और आप उनसे कोई गारंटी भी मत लीजिए। लेकिन कई सारे कमर्शियल बैंक्स ने उनको मना कर दिया। एक बार एक बैंक मैनेजर ने उनसे बोला कि अगर आप एक और विलेज में इसको सही से इम्प्लीमेंट कर देंगे तो हम आपका मॉडल उठा लेंगे और हम उसे प्रैक्टिस करने लग जाएंगे। मोहम्मद यूनुस ने उनका चैलेंज एक्सेप्ट किया और उस एक और डिस्ट्रिक्ट के अंदर उन्होंने उसे अच्छे से इम्प्लीमेंट कर दिया।
लेकिन बैंक फिर भी नहीं माना। उन्होंने कहा इस एरिया में तो लोग आपको जानते हैं, शायद इस वजह से वो आपको लोन वापस कर रहे हैं, लेकिन दूसरे एरियाज़ के अंदर तो ऐसा नहीं होने वाला। तो उन्होंने एक और चैलेंज एक्सेप्ट किया और बांग्लादेश के किसी और एरिया में इन्होंने लोन बांटे और इस तरीके से जो इसका डिफ़ॉल्ट रेट थी वो बहुत कम थी और कई सारे लोगों ने अपने लोन वापस किए, लेकिन फिर भी बैंक्स ने इस सिस्टम को अडॉप्ट करने से मना कर दिया। उन्होंने कहा कि गरीब लोग क्रेडिट वर्दी नहीं है, यानी गरीब लोग लोन लेने लायक ही नहीं है। इस बात से मोहम्मद यूनुस बहुत गुस्सा हो गए और उन्होंने अपना बैंक बनाने की सोचा। वो उस टाइम बांग्लादेश बैंक के पास गए, जो जैसे इंडिया में आरबीआई होता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, वैसे ही वहाँ का सेंट्रल बैंक है बांग्लादेश बैंक। उन्होंने उनसे बैंक बनाने की परमिशन ली, कई सारे उन्होंने इंटरनेशनल एजेंसीज़ को अप्रोच किया, अपना मॉडल बताया और उन्होंने बहुत सारी फंडिंग रेस करी और यहीं से शुरुआत हो गई बांग्लादेश के Grameen Bank की। और उन्हों-, इसके साथ उन्होंने कई सारी अपनी ब्रांचेज एक्सपैंड करना शुरू कर दिया और देखते ही देखते Grameen Bank एक सक्सेस स्टोरी बन गया। Grameen Bank आज तक का अकेला कंपनी है जिसे नोबेल प्राइज़ मिला है। जी हाँ, आज तक किसी भी कंपनी को नोबेल प्राइज़ नहीं मिला है सिवाय Grameen Bank के, जिसे 2007 में नोबेल पीस प्राइज़ मिला था और इसके फाउंडर मोहम्मद यूनुस को भी उस टाइम नोबेल पीस प्राइज़ मिला था। अगर हम इसके इम्पैक्ट की बात करें तो इसने 5 करोड़ लोगों को बांग्लादेश में गरीबी से बाहर निकाला है। जिस जिस जगह पर भी Grameen Bank की ब्रांचेस हैं वहाँ पे लोगों की पर कैपिटा इनकम बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हुई है और सैनिटेशन के लेवल्स भी बढ़े हैं। वहाँ लोगों की लाइफ का जो स्टैंडर्ड है वो दूसरे एरियाज से बहुत ज़्यादा बढ़ा है। वहाँ की लोन रिकवरी रेट अगर आप देखेंगे तो ये शक किया जाता है कि गरीब लोग लोन वापस करेंगे या नहीं करेंगे, लेकिन इनकी लोन रिकवरी रेट कई सारे कमर्शियल बैंक से भी ज़्यादा है, 98%। तो ये दिखाता है कि गरीब लोगों को अगर ट्रस्ट किया जाए और बिना गारंटी के उनको लोन दिया जाए तो भी वो अपने लोन वापस करते हैं। Grameen Bank में आज के टाइम जितनी भी सेविंग्स अकाउंट में जितना भी पैसा है वो अभी जितने भी वहाँ के टॉप कमर्शियल बैंक्स हैं, जो ऊपर के 4 कमर्शियल बैंक्स हैं, उनके भी 4 गुना है। इससे पता चलता है Grameen Bank में गरीबों ने अपना कितना ज़्यादा पैसा रख रखा है। Grameen Bank ने जितना भी अपना लोन दिया है उसमें से 97% सिर्फ वुमेन को दिया है। तो Grameen Bank एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है वुमेन एम्पावरमेंट के लिए और इस मॉडल को अगर अलग-अलग जगह अप्लाई किया जाए तो वहाँ पे सिचुएशन बहुत अच्छी हो सकती है बच्चों की और महिलाओं की। अब हम देखेंगे कि Grameen Bank इतना अनयूजुअल क्यों है। नॉर्मली बैंक्स अमीरों को लोन देते हैं, Grameen Bank गरीबों को लोन देता है। नॉर्मली कमर्शियल बैंक्स में 70 टू 80% लोन या इससे भी ज़्यादा आदमियों को दिया जाता है। यहाँ पर 97% लोन औरतों को दिया जाता है।
नॉर्मली अगर आप जाएंगे तो बैंक्स में आपको दिखाना होगा कि आपके पास कितनी ज़मीन है, यहाँ पर भी आपको दिखाना होगा, लेकिन ये प्रूव करने के लिए कि आप इनकी कैटेगरी में आते हैं, यानी आप पुअर हैं, आपके पास आधे एकड़ से कम ज़मीन होनी चाहिए। नॉर्मली एक बैंक्स में गारंटी लगती है, आपको कुछ कोलेटरल देना पड़ता है, Grameen Bank में ऐसा कुछ नहीं देना पड़ता। तो आखिर इसके बाद भी Grameen Bank अपनी प्रॉफिटेबिलिटी मेंटेन कैसे करता है, इसका बिजनेस मॉडल क्या है, ये आप हम देखने वाले हैं। Grameen Bank का business model trust me principle पे वर्क करता है। ये प्रिंसिपल है कि जो बैंक है वो अपने बोरोवर्स पे ट्रस्ट करता है कि वो अपना लोन वापस कर देंगे। अब हम इसकी प्रोसेस देखते हैं। मान लीजिए मुझे Grameen Bank से लोन लेना है, तो मैं और चार जनों को लेके आऊँगा, यानी पाँच जनों का एक ग्रुप बनाऊँगा जिन्हें भी लोन चाहिए। उन पाँच जनों को इंडिविजुअली लोन मिलेगा। ग्रुप बनाने की एक कंडीशन ये है कि पहला तो वो मेरे जेंडर के होने चाहिए, दूसरा वो मेरी फैमिली के नहीं होने चाहिए। ऐसे जनों का मैं ग्रुप बनाकर Grameen Bank के पास जाऊंगा, अपने आप को रजिस्टर करवाऊंगा और पाँच जनों को इंस्टॉलमेंट्स में लोन मिलने लग जाएगा। मान लीजिए लोन की रीपेमेंट में मैंने डिफ़ॉल्ट कर दिया, तो उसके बाद से मुझे या मेरे किसी भी ग्रुप के मेंबर को आगे लोन नहीं दिया जाएगा। तो मान लीजिए मैं अपनी इंस्टॉलमेंट में डिफ़ॉल्ट करने वाला हूँ, तो चार जने आके मुझे सेव कर लेंगे ताकि उनकी आगे की इंस्टॉलमेंट्स ना रुकें या फिर उन्हें आगे लोन मिलने में कोई दिक्कत नहीं आए। तो इस तरीके से Grameen Bank में कोई गारंटी तो नहीं होती, लेकिन एक पीयर प्रेशर बनाकर वहाँ पर 98% की रिकवरी रेट देखी गई है। Grameen Bank का इंटरेस्ट रेट नॉर्मली बैंक से ज़्यादा है क्योंकि वो बहुत ही छोटे अमाउंट के लोन्स देते हैं, तो वो अच्छा खासा उस पर इंटरेस्ट चार्ज कर लेते हैं। और अगर इनके फंड्स की बात करें कि इनके पास पैसा कहाँ से आता है, तो जब Grameen Bank शुरू हुआ था तो इसकी मेनली जो सोर्स था वो थे इंटरनेशनल डोनर्स, जैसे वर्ल्ड बैंक, फोर्ड फाउंडेशन और इंस्टीट्यूट ऑफ एग्रीकल्चर डेवलपमेंट। इस टाइप के इंस्टीट्यूट्स ने इसको बहुत सस्ते दाम पर या तो फ्री में ग्रांट्स दिए या फिर बहुत ही सस्ते दाम पर लोन दिए। इसके बाद जैसे जैसे Grameen Bank बड़ा होता गया और वहाँ पे लोगों ने अपना पैसा जमाना करना शुरू किया, तो उसके बाद से वो सेल्फ सफिशिएंट बन गया है और वो अपनी सेविंग से ही अब लोन देता है और एक्सपैंड भी करता है। अगर कोई Grameen Bank का मेंबर बन जाता है तो उसके बाद सबसे पहले तो उसे सारी टर्म्स एंड कंडीशंस समझाई जाती हैं और उसके बाद ही उसे लोन दिया जाता है। सेकेंडली, एक बार वो लोन ले लेता है तो वहाँ पर उसे एक सिक्सटीन पॉइंटर ओथ दिलाई जाती है। वो ओथ ये होती है जैसे मैं टाइम पर रीपेमेंट करूँगा, मैं अपने बच्चों को पढ़ाऊँगा या पढ़ाऊँगी, मैं अपने एरिया में सैनिटेशन मेंटेन करूँगा, इस टाइप के सिक्सटीन पॉइंट्स होते हैं। इससे लोगों में एक कम्युनिटी डेवलपमेंट करने की भावना भी आती है और society as a whole develop होती है।
वीकली मीटिंग्स जब होती हैं यहाँ पर तो लोग अपना थोड़ा सा पैसा इमरजेंसी फंड्स में डालते हैं और थोड़ा अपना सेविंग्स अकाउंट में डालते हैं। ये पहले लिमिट तय गई, करी गई थी कि कि मिनिमम आप एक टका तो डालें, एक टका इज़ अराउंड वन रुपीज़। तो इतने इतने छोटे सेविंग्स करके गरीब लोग अपने अकाउंट्स में डालते हैं और थोड़ा पैसा इमरजेंसी इमरजेंसी फंड्स में डालते हैं। मान लीजिए अगर एक जने की डेथ हो जाती है किसी मेंबर की Grameen Bank में, तो उसे इंश्योरेंस भी दिया जाता है। तो बहुत छोटे अमाउंट में ये लोग वहाँ पे इंश्योरेंस भी प्रोवाइड करते हैं। वीकली मीटिंग्स के अंदर ये डिसाइड किया जाता है किसको लोन देना है, किसको नहीं देना है, ये सब वहाँ के लोकल लोग ही डिसाइड करते हैं। मान लीजिए लेकिन किसी लोकल बिजनेस ओनर को कोई दिक्कत है और वो Grameen Bank का मेंबर है, तो वो अपनी पूरी के पूरे गाँव के साथ अपनी प्रॉब्लम शेयर कर सकता है और अलग अलग लोग उसके सोल्यूशन बता सकते हैं। तो इस तरीके से एक पूरी कम्युनिटी साथ में मिलके किस तरीके से ग्रो हो सकती है, ये Grameen Bank ने हमें शो किया है। साथ ही अगर कोई Grameen Bank से लोन लेता है तो उसे सौ रुपये का Grameen Bank का एक शेयर भी दिया जाता है। इस वजह से 95 परसेंट जो शेयर हैं Grameen Bank के वो गरीब लोगों के पास है और जो पाँच परसेंट है वो बांग्लादेश बैंक के पास है। बांग्लादेश बैंक मैंने आपको बताया था, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जैसे इंडिया में है, बांग्लादेश के अंदर है बांग्लादेश बैंक। अगर हम इसके स्ट्रक्चर की बात करें तो इसका स्ट्रक्चर बहुत ही डिसेंट्रलाइज्ड है। इसकी जो मेन डिसीजंस लिए जाते हैं वो टॉप लेवल पे कोई मैनेजर्स नहीं लेते, बल्कि ग्राउंड लेवल पे ब्रांचेस सेंटर्स में गरीब लोग लेते हैं। तो इससे हम किस तरीके से गरीबों को एम्पावर कर सकते हैं, इसका एक बहुत अच्छा मॉडल देखने को मिलता है। नॉर्मली विलेज लेवल पे जब आठ दस ग्रुप्स बन जाते हैं पाँच पाँच जनों के, वो मिलाकर एक सेंटर को बनाते हैं। उस सेंटर पे उस लेवल के सारे के सारे डिसीजंस लिए जाते हैं। उस पर डिसाइड होता है कि कितने कितने हमें लोन देने हैं, प्लस हमारे फाइनेंशियल अकाउंट्स रिव्यू किए जाते हैं सब लोगों के सामने। इस वजह से ये सिस्टम बहुत ही ज़्यादा ट्रांसपेरेंट है। जब बहुत सारे सेंटर आ जाते हैं तो उससे ब्रांचेस बनती हैं, ब्रांचेस के बाद फिर एरिया बनता है और एरिया के ऊपर जोन होता है। बांग्लादेश में आज की तारीख में बीस से पच्चीस एरिया जब मिलाते हैं तो लगभग पंद्रह के लगभग जोन्स हैं बांग्लादेश के अंदर। और ये अभी एक्सपैंड कर रहा है क्योंकि Grameen Bank की ब्रांचेस भी बढ़ती जा रही हैं, क्योंकि इसके मेंबर्स एक्सपोनेंशियली इंक्रीज़ कर रहे हैं। अब हम इसकी ग्रोथ देखेंगे। अपने स्टार्ट से 1976 से ही इसने बहुत अच्छी ग्रोथ दिखाना शुरू कर दिया। इसकी स्टार्टिंग में ग्रोथ का जो रीज़न था वो थे फॉरेन फंड्स, लेकिन धीरे धीरे ये अपने फंड्स पे डिपेंड होकर भी ग्रो करने लग गया। सबसे बड़ा जो इसकी प्रॉफिटेबिलिटी पे सवाल खड़ा होता है वो ये है कि स्टार्टिंग में ये प्रॉफिटेबल इसलिए था क्योंकि इसे बहुत चीप लोन्स आगे से मिल जाते थे या ग्रांट्स फ्री में मिल जाती थी बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा। तो लोगों को शक था कि ये क्या आगे जाके भी ये लोन सही तरीके से दे पाएगा अगर इसे इतने सस्ते फंड्स ना मिले तो। लेकिन Grameen Bank ने ये शो कर दिया कि वो सेल्फ सफिशेंट बन सकता है और धीरे धीरे आते नाइनटीन नाइनटीन नाइन्टीज़ के एरा के बाद Grameen Bank सेल्फ सफिशेंट बन गया। अभी अगर आप देखेंगे इसका प्रॉफिट लगभग दो मिलियन डॉलर्स है, या अभी तो इससे भी ज़्यादा हो चुका है, दो मिलियन डॉलर्स लगभग पंद्रह करोड़ है। ये इसका नेट प्रॉफिट है, यानी सारे खर्चे हटाने के बाद ये इतना पैसा कमा रहे हैं। अब आपको एक चीज़ समझनी होगी कि इसका रेवेन्यू 156 मिलियन है, लेकिन क्योंकि एक सोशल बिजनेस है, इसे बहुत ज़्यादा लोगों की ट्रेनिंग पर खर्चा करना पड़ता है, तो इस वजह से इसके प्रॉफिट्स कम हो जाते हैं। लेकिन ये ऐसे बैंक्स प्रॉफिट कमाने के लिए नहीं बल्कि लोगों का कुछ अच्छा करने के लिए बने हैं, तो इनके प्रॉफिट ज़्यादा मैटर नहीं करते हैं, इसका इम्पैक्ट मैटर करता है। ये आपके सामने दो ग्राफ्स हैं। ऊपर वाला ग्राफ डिपिक्ट करता है कि इसके मेंबर्स किस तरीके से इंक्रीज़ हुए हैं 1986 से 1993 तक, और नीचे वाला ग्राफ बताता है कि किस तरीके से Grameen Bank में रखी सेविंग्स इंक्रीज़ हुई हैं। तो देखिए ये दोनों के दोनों एक स्ट्रेट लाइन जैसी हैं, क्योंकि इसकी ग्रोथ बहुत ही ज़्यादा एक्सपोनेंशियल रही है। अब हम देखते हैं Grameen Bank का फ्यूचर क्या है। मोहम्मद यूनुस ने एक ट्रस्ट बनाया है जिसका नाम है ग्रामीण ट्रस्ट। इसे फॉरेन बहुत सारे फॉरेन इंस्टीट्यूशंस फंड करते हैं ताकि Grameen Bank जैसे ही और इंस्टीट्यूशंस वर्ल्ड वाइड बनाए जा सकें, उनको ट्रेनिंग दी जा सके लोगों को। अगर आप भी ऐसी कोई ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो इनकी आप वेबसाइट पे जा सकते हैं और ये फ्री में आपको इनके सेंटर्स पे बुला के ट्रेनिंग दे सकते हैं ताकि आप अपने एरिया में ही ऐसा एक बैंक खुद शुरू कर दें अगर आप करना चाहते हैं तो। ऐसी एक पहल हुई ग्रामीण अमेरिका के नाम से। Grameen Bank ने अपनी ब्रांचेस खोली यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में। तो उन्होंने शो कर दिया कि ऐसा मॉडल सिर्फ डेवलपिंग या अंडर डेवलप्ड नेशंस में नहीं, डेवलप्ड नेशंस में भी चलाया जा सकता है। ग्रामीण अमेरिका में मैं आपको बता दूं एक लाख लोगों को लोन दिया है और वो सबकी सब महिलाएं हैं। एवरेज जो लोन है वो सौ से दो सौ डॉलर है, यानी लगभग साढ़े सात हज़ार रुपये से लेके पंद्रह हज़ार रुपये तक। तो इतने छोटे छोटे लोन्स वहाँ लोगों को दिए गए और उन्होंने अभी तक अच्छे खासे वहाँ पर रीपेमेंट रेट देखने को मिले हैं। ऐसे कई सारे बैंक्स पूरी की पूरी दुनिया में आ रहे हैं जो माइक्रो फाइनेंस या माइक्रो क्रेडिट का इस्तेमाल करते हैं। इंडिया में अगर ऐसा बैंक का नाम ले तो वो बंधन बैंक होगा। अगर आपने देखा होगा टीवी पर उसके बहुत सारे ऐड आते हैं क्योंकि वो ज़्यादा सेविंग्स अकाउंट पे वो इंटरेस्ट देता है। तो वो इसलिए दे पाता है क्योंकि वो उधर ज़्यादा इंटरेस्ट चार्ज करता है और उनकी शुरुआत भी बहुत छोटे लेवल से ही हुई थी। अब हम देखेंगे Grameen Bank ने और क्या क्या अच्छे अच्छे इनिशिएटिव चलाए हैं। पहला इनिशिएटिव है ग्रामीण ग्रामीण दनोन। दनोन एक dairy dairy products producing company है फ्रांस की। इसने Grameen Bank के साथ टाई अप किया क्योंकि बांग्लादेश के 50 परसेंट जो बच्चे थे वो मैलनरिश्ड थे, वो किसी ना किसी न्यूट्रिएंट्स में डेफिशिएंट थे। तो दनोन जो कि मिल्क प्रोडक्ट्स प्रोड्यूसिंग कंपनी है, उसने एक ऐसा कर्ड बनाया, एक ऐसा दही बनाया जिसके अंदर उसने ये सारे के सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स आर्टिफिशियली ऐड कर दिए और उसे मास लेवल पे प्रोड्यूस करके बहुत ही सस्ते दामों पर उसने गांव में बेचना शुरू कर दिया और इससे बहुत ज़्यादा अच्छा असर देखने को मिला है और कई ज़्यादा लोगों की मैलनरिशमेंट दूर हुई है। इसके बाद एक बहुत ही अच्छा एक्सपेरिमेंट जो इन्होंने किया वो था बेगर। मोहम्मद यूनुस के हिसाब से सबसे लो लेवल पे अगर कोई रह रहा है तो वो है भिखारी या बेगर्स।
तो उन्होंने हज़ार बेगर्स को बहुत छोटे छोटे लोन दिए और उन्हें सेल्समैन बनने का काम दिया, यानी वो घर घर जाएं और घर से रिलेटेड कुछ चीज़ें बेचें, जैसे मटकियाँ हो गई या घर के आन, काम आने वाले यूटेंसिल्स, ऐसे ऐसे चीज़ें बेचें और हर जने को लगभग एक दो हज़ार रुपये का उन्होंने लोन दिया। और उन्होंने देखा कि उन लोगों ने अपने लोन वापस किए, तो उन्होंने हज़ार से बढ़ाकर इसको एक लाख लोगों तक लेके चल गए। अब एक लाख बेगर्स में से आज अगर हम बात करें तो बाईस हज़ार से ज़्यादा बेगर्स ने बेगिंग पूरे तरीके से छोड़ दी है। कुछ अभी बेगिंग भी करते हैं और साथ में ये सेल्समैनशिप का काम भी करते हैं। इससे पता चलता है कि ऐसे एक्सपेरिमेंट्स जो Grameen Bank कर रहा है उसका कितना फ़ायदा लोगों को मिल रहा है। इसके अलावा एक और बहुत अच्छा एक्सपेरिमेंट जिन्होंने किया वो था ग्रामीण वेओलिया। वेओलिया एक स्टार्टअप है जो वाटर प्योरीफायर्स बनाता है। इन्होंने इनके साथ मिलकर बहुत ही सस्ते दाम पर साफ़ पानी प्रोवाइड करने का काम किया। इन्होंने हर गांव में एक प्लांट बना दिया जो बहुत ही सस्ते में इनको पानी देता था, साफ़ पानी, क्योंकि बांग्लादेश के अंदर नदियाँ भी पोल्यूट हो चुकी हैं, प्लस ग्राउंड वाटर में भी बहुत ज़्यादा आर्सेनिक आता है जो लोगों की हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है। इस वजह से यहाँ पे हर गाँव में एक प्लांट बनाया गया, वो बहुत ही सस्ते दाम पर पानी, साफ़ पानी प्रोवाइड करता है, लगभग मान लीजिए बीस पैसा पर लीटर। तो इस तरीके से वहाँ के लोगों को साफ़ पानी भी मिल पाता है। प्लस ये कंपनी प्रॉफिटेबल है, लेकिन ये जो कंपनीज प्रॉफिटेबल हैं ये अपने प्रॉफिट अपने पास नहीं रखते हैं, ये उसी में वापस इन्वेस्ट कर देते हैं। तो इसे हम बोलते हैं सोशल बिजनेस, ऐसा बिजनेस जो सोसाइटी के लिए काम कर रहा है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर वीडियो अच्छा नहीं लगा तो डिसलाइक करके कमेंट्स में बताइए कि आपको क्या इम्प्रूवमेंट लगता है हम कर सकते हैं। इस लेक्चर की पीडीएफ आपको हमारे Telegram चैनल पे मिल जाएगी। धन्यवाद।